अज़र अजय को अच्छा अजय को आख अजय को अख अच्छल माइड एरेंड्ट अजय को सब्सक्राइब हो एल्लियर वीडियो वियव डिस्कॉस्ट केस्ट लॉप्रोम इंदरिश्टिविटीज एंद वन सिम्पल ग्षिटिन नाओ वी यवडिस्कॉस्ट्स कि मैं आपको थोड़ा फॉर्मेट और आपका रिविजन गराएता हूं कि जितने हमारे कैस क्या होते हैं कैस इन फ्लो होते हैं ठीक है वो सब एड होते हैं और जितने हमारे कैस आउट फ्लो होते हैं वो क्या होते हैं लैस होते हैं ठीक है इतनी बात आप ध्यान नहीं कि जित फिक्स अब चया आपके पास मनी आएगा तो आपको सेल नॉन करेंट इंवेश्टमेंट आपके यह कि यह बिलू रहा है और नहीं आपको सीवारा इसमें आपके पाके करोगे चैनोन करेंट है या कोई पेड करोगे आप कैपिटल गेंडे टैक्स पेड कर दिया आपने ठीक है वह सब क्या और फ्लोव है तो वह यहां माइनस हो एगा ठीक है तो अब हम में एक सिंपल सा कोश्चन डिसकस करते हैं यह कोश्चन सही है आपका अच्छी तरह समझ में आएगा आपको कॉंसेप्ट क्लियर होना चाहिए फिर आपके सामने कोई भी हार्ट कोशन नहीं आप इसली उसे हैंडल कर सकते हो ठीके संस तो देखिए आप कैल्कुलेट कैस्ट फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज फ्रॉम फॉलाइं इंफ्रमेशन ठीके अब देखिए इसमें इसमें आपको ओप्रिंग दे रखा है 31st मार्ट 2019 और क्लोजिंग देर का 31st मार्ट 2020 ठीके यह हमारे फैंसियर की क्लोजिंग है तो यह हम ओपनिंग मानेंगे यह ह तो ओपनिंग में था 6,000,000 और क्लोजिंग में वगया 16,000 तो इटमिंग कि आपने पर्चेस करा होगा ठीके वैसे तो यह बढ़ लिए गया होगा ठीके रात और रात यह तो लिए आपका लेंड थोड़ा सा था रात और रात आपका पूरा पिर्मदार आपका होगया ठीक ठीक है यह क्या है यह ओप्रिंग में था आपका फॉर लेक और क्लोजिंग होगे टू लेक्ट फिफ्टी थाउजेंड इट मिन्स कि आपने कहीं न कहीं इसे डिक्रीज देख रहे हो तो यह सेल कर रहा होगा आपने ठीक है इन्वेस्टमेंट्स कभी भी क्या होते हैं इन में अब एक देपरेश्येशन नहीं लगता है यह क्या होते हैं अपने इन्वेस्टमेंट्स सेल कर दिया है ठीक है और प्लांट Tempery यह अपको आपके ус सबागें अबगें में पाद्देम था का फिफ्टीन था ओपनेंग् transmit अपको स्सक्राइघ दैपकर क्लोजिंग होगया तो यह क्या हो गया इंक्रीज हो गया तो कहीं नहीं आपने गुट्विल क्या कर रहा है ठीक है अब देखो एडिशन इंफ्रमेशन क्या है यह मसीन कोस्टिंग रूपीज 40,000 रूपीज ठीक है मसीन की कोस्ट कितनी है 40,000 डेप्रेसेशन प्रोवाइड देयर ओन रूपीज 12,000 ठीक है डेप्रेसेशन किता है 12,000 डे वाँ सोल्ड 35,000 ठीक है आपने सोल्ड करा इसे 35,000 में डेप्रेसेशन चार्ज डूरिंग यहर वाज 60,000 ठीक है 60,000 अब यहां प्लांटेर मसीन हमें यह भी दे रखा है और मसीन हम यहां भी कैलकुलेशन उसमें कर रहे हैं यहां लेजर बनाना पड़ेगा ठीक है क्या बनाने पड़ेगा लेजर बनाना पड़ेगा जो आपने क्लास 11 में जनने इंट्री सीखी ती फिर लेजर सीखा था तो तो लेजर एकाउंट आपको इसका बनाना पड़ेगा इसलिए हम डिरेक्ट से नहीं लिख सकते हैं कि यह इंक इसमें से आपको depreciation minus करना पड़ेगा ठीक है depreciation पड़ेगा minus करना पड़ेगा यहां क्या लिखा है और प्राइस था अगर बाइद वे यहां क्या होता book value होता यह return off होता ठीक है या तो book value होता यह return बरेदर अँटैक्स करने की जरुवत नहीं है इसलिए है इसे है यहां कोष्टन गए टो इसमें अपको मायनस करना पड़ेगा क्यों फैक्रिफemen परना हो गया तो इस finden तो आपने मैंने से सो कर दिया अब देखो ठीक है और ब्रेकिट में भी सो कर दिया इसे ठीक है 10 परसेंट लॉंग टम इंश्मेंट से आपके फोले के थे टूले 50 थाजन के रहे घ तो अपनी क्या रहा होगा सेल कर नहीं ठीक है सब्सक्राइब तो सेल लॉंग टम लुट लिग दिया हैं याँ वन लैक फुर्टी थाजिन तो अब आते हैं अब क्या हुआ जितनी भी आप एसमें अगर आपको परसेंटेजद यह 10% दिया है तो आपको उसका इंटरेस्टë निकालना पड़े ठीक है तो यहां इंटरेस्ट किसा पर निकाल नहीं गया है जो आमने उपरिंग में खरीड है ठीक है तो अपनिक में जो इन्वेस्टमेंट तो यह मने पास तो यह हमने कैसर कि इमांट में लिख दिया अब क्या है अब प्लांटेन मसीनरी की बात आती है अब प्लांटेन मसीनरी का लेजर एकाउंट बनाएंगे तो उसको देखते हम कैसे बनाया हमने ठीक है तो देखो आप यहां है प्लांटेन मसीनरी ठीक है क्या है प्लांटेन मसीनरी है तो इसमें क्या हुआ कि आपने क्या गराया देखो लिख दिया है devil side and closing लिख दिया है credit side ठीक है तो आपको पता ही है आप हुआ अपने trading account बनाया था तो opening का लिखते हूं अप डेविट side closing credit side लिग दिया में और आपने दो कितने का करा था 35,000 35,000 का लिखा था अब देखो और depreciation 차ards कर है during the year पूरे साल जो डेप्रेश्यशन चार्ज करा है वह कितना करा है 60,000 रुपीज तो यह डेप्रेश्यशन आपको पता ही है और आपने प्रिवेस येर पढ़ा था alter just in writing chapter फुरगा पूरा चैप्टर ही वड़ागा आपने रिटन ओफ टिके वही है यह डिभी दिक ने जहांने क्ला अनलिक प्रत होगा इस अचेक हम कर दिक स्द्न करते इतना इतना हमारा क्लोजिंग था यह टोटल लगा थी लेग 95,000 ठीक है अब यह आपको डाउट और लगा यह 7000 कैसे आया अब मैं आपको बता तो कैसे यहां देखो फॉटी थाउज़न कोस्ट थी और त्वेल थाउज़न यह ठीक है तो आपको प्रोफिट हुआ है ठीक है तो आपने आपने थर्टीफाइब की वेच दिए टुइटीएट की मसीन तो कितने की फाइदा हुआ तो सेवन थाउजन का तो सेवन थाउजन हमने प्रॉफिट इदली जा अगा बाइद वे आपको लोस हो था तो आप कि दलिखते क्रेडिर साइड में लिखते ठीक है आपको यह लिखेंगे तो ममें ना आघ्या ब्रेग बाइट मागे ठीक है आप क्या सेल भी करहा है हमने प्लांट मसीन दी वो कितना रहा है 35 था तुरूजन का करें तो यह लिख दिया यह 35 थावजेंट अब हमने प्टियस आप पर चैस्क्लिए ओप्रिंग में था वराफ फिप्टी गया है तो आप हमनेम्न थिभी कर रहा वब प्लस की वीडियो ज्याधा रही है थीक है तो तो मैश में ब्रेकट में हमने सो गर दिया है हau जब माले समाता है तो प्रिविएश वीडियो में आपको बता रखा है हम लिखते हैं यूज इन लिट्म नेट सब्राइब investing activities ठीक है तो यह क्या हो गया investing activities हो गया है तो यह question आपका clear हो गया है questions questions तो यहां हमने यह question देखा तो आप यह question पूरा देखिए और समझीए और इसे अपनी fair no-do पर करिए ठीक है questions और कोई भी कह रही हो तो description पर मेरा वर्टसप नंबर आपको मिल जाएगा और आप मिस्टर वर्टसप पर पूछ सकती हो ठीक है तो हमारा परपास यही है कि आपको online study कराई जाए और आपको अच्छे score कराई जाए बोर्ड एक्जाम में ठीक है तो यह भी हमारा investing का था तो इसके कुछ hard question हम आगे भी देखेंगे okay friends thank you for watching